दोस्तों नमस्कार, बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आप सभी जानते हैं कि जब भी आप ऑनलाइन फॉर्म भरते हैं तो वहां पर आपको अपना पासपोर्ट साइज फोटो को और signature को स्कैन करके अपलोड करना होता है और उसका साइज जो है कम से कम बनाना पड़ता है, उस पर शर्त दिया रहता है चालीस kb या पचास kb। इसके साथ ही साथ आप सीजी टेट का फॉर्म भरते हैं या cgvyapam का फॉर्म भरते हैं तो वहाँ पर photo को इस प्रकार से बनाना होता है। पहले आपका photo रहता है, उसके नीचे आपका दस्तखत रहता है, फिर नाम रहता है, फिर अंगूठे का निशान, और इस पूरे photo को आपको पचास kb से कम साइज में बनाना पड़ता है। तो आज की वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं कि किस प्रकार आप अपने photo को जो एमबी में रहता है उसे पचास kb से कम कर सकते हैं, उसके साथ ही साथ उसके नीचे signature को, नाम को और अंगूठे के निशान को किस प्रकार से लगा सकते हैं। हम आपके बीच तीन तरीका रखेंगे, तीन तरीका बताएंगे आपको इस प्रकार से photo बनाने के लिए। आपको जो तरीका पसंद आएगा या आपके लिए जो तरीका सुविधाजनक होगा उसी को उपयोग कीजिएगा। मैं तीनों तरीका बताऊंगा, ठीक है। इसके पहले निवेदन है कि आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Ujjwal Lakshya2.0, जिसमें आपके लिए इसी प्रकार के बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो आते हैं जो आपके लिए बहुत ही उपयोगी होते हैं। अतः चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन दबा लीजिएगा ताकि आने वाले समय में जो भी वीडियो हम डालेंगे वो आप तक नोटिफिकेशन के माध्यम से पहुंचे। वीडियो को लाइक भी कीजिएगा। तो इस प्रकार से photo बनाने के लिए सबसे पहले जरूरत पड़ती है आपको इस प्रकार के पेज की। जहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर एक photo का size है, उसके नीचे signature का खंड बना है, फिर नाम का खंड बना हुआ है, फिर थंब इंप्रेशन का। आप चाहे तो ऐसा जो size है स्केल से कोरे कागज में बना सकते हैं या इस पेज को डाउनलोड भी कर सकते हैं। डाउनलोड करने का तरीका क्या होगा मैं बताऊंगा, पहले वीडियो को देख लीजिए, मैं लास्ट में बताऊंगा कि किस प्रकार से आप इस पेज को डाउनलोड कर सकते हैं। यह जो पेज है पीडीएफ के रूप में भी है और इसके साथ ही साथ photo के रूप में भी है, आपको जो चाहिए आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए पहला तरीका शुरू करते हैं। तीन तरीके में से तीन तरीका आपके बीच रखा जाएगा। जो पहला तरीका होता है वो है computer में adobephotoshop के साथ। तो सबसे पहले आप अपने सिस्टम में जो है, यदि आप computer में काम करते हैं तो वहाँ पर adobephotoshop को ओपन कर लीजिए। देखिए adobephotoshop open हो रहा है, ये हमारा adobephotoshop open हो गया। अब आप क्या करेंगे, आपने जो पेज में अपना photo, signature और नाम को लिखे हैं उसको जो है photoshop में ले आएंगे, ठीक है। इसको जो है आप स्कैन करके भी ला सकते हैं या डायरेक्ट mobile में पहले photo खींच लीजिए, photo खींचने के बाद आप adobephotoshop में ला सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर आने के बाद आपको क्या करना है, देख सकते हैं ये जो पेज है इसको थोड़ा सा बड़ा कर दीजिए। बड़ा करने के लिए यहाँ पर आप मैक्सिमाइज को दबाइए, ठीक है। ये टोटल computer वर्क है, इसके बाद मैं आपको mobile से करना भी बताऊंगा। यहाँ से आप क्या करेंगे, computer के कीबोर्ड पर कंट्रोल को प्रेस करेंगे, कंट्रोल के साथ साथ प्लस को, जितने बार प्लस दबाएंगे उतना ये बड़ा होता जाएगा। अब क्या करेंगे, यहाँ पर टूल बॉक्स में सिलेक्शन टूल्स को लेंगे जो रेक्टेंगल शेप में रहेगा। उसके बाद यहाँ से इस प्रकार से पकड़ेंगे, ठीक है, और इस प्रकार से आप ऐसे खींच दीजिए। इतना खींचने के बाद आपको क्या करना है, computer के कीबोर्ड पर कंट्रोल प्लस सी अर्थात कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद नया फाइल लेना है, कंट्रोल एन करना है, नया फाइल आ गया, ओके कर दीजिए। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, कंट्रोल we कर देना है। तो जो आपने सेलेक्ट किया था वो बिल्कुल वही size में यहाँ पर आ गया। अब आपको क्या करना है, इसको कुछ भी नहीं करना है, इसको सेव करना है। तो सेव करने के लिए कंट्रोल आल्ट प्लस एस तीनों बटन को दबा दीजिए, ठीक है। आप ऐसे भी सेव कर सकते हैं, ठीक है, कंट्रोल आल्ट प्लस एस करके, या फिर यहाँ से फाइल में जाएंगे, फाइल में जाने के बाद सेव एस, ठीक है, सेव एस में चले जाएंगे, ठीक है, इसको आप क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए क्या कहा जा रहा है, नाम लिखना है आपको, जैसे कि नारायण सर, ठीक है, एक दो तीन चार। उसके बाद यहाँ पर क्या करना है, जो photoshop फॉर्मेट में है इसको आप जेपीजी फॉर्मेट में कर दीजिए। देखिए J P E G dot J P G इसी फॉर्मेट में मंगा जाता है। अब यहाँ से सेव कर दीजिए। जब आप सेव करते हैं तो ये विंडो आता है, यहाँ पे आपको साइज को मेंटेन करना है। आप देख सकते हैं यहाँ पर क्वालिटी जो है बारह है और इसका साइज देख सकते हैं one ninety four point eight one eight के बना है। इसको क्या कीजिए, आप जो है सिक्स कर दीजिए। सिक्स करते तो देखिए तैंतीस हो गया। इसको क्या कर दीजिए, सात कर दीजिए, सेवन कर दीजिए, तैंतीस दशमलव पाँच छः, आठ करेंगे तो क्या बन रहा है, देखिए चवालीस बन रहा है। तो आप सात ही करिएगा, थोड़ा सा चालीस से कम, ये जो है राउंड अप में चालीस से ऊपर हो जाता है। इसको ओके कर दीजिए। अभी देखते हैं फोल्डर पर कहाँ पर बना। देखिए हमने कौन सा नाम बनाया था, नारायण सर एक दो तीन चार। अब इसका साइज देखते हैं, आप देख लीजिएगा इसका जो साइज है, इसका साइज सामने आएगा। देखिए इकचालीस दशमलव पाँच के बना है, ठीक है। तो इस प्रकार से छोटे साइज में हमने इसको कर दिया। अब दूसरी तरीका क्या होगा उस पर बात करते हैं, वो भी कंप्यूटर का तरीका है। जो तीसरा तरीका है वो ऑनलाइन होगा और मोबाइल के माध्यम से कर सकते हैं। जो दूसरा तरीका है वो है पावर पॉइंट के माध्यम से। आप जो है अपने कंप्यूटर में पावर पॉइंट को ऑन करेंगे। यहाँ पर जो है पावर पॉइंट ओपन हो गया। अब क्या करेंगे, आपने जिस फोल्डर पर सेव किया है, जैसे कि मेन फोटो जो था, इसको आप खींच करके कहाँ ले आएंगे, पावर पॉइंट में ले आएंगे, ठीक है। यहाँ से आप ले आएंगे, छोड़ देंगे। वो जो फोटो है पावर पॉइंट में आ गया। देखिए अब इसको आपको क्रॉप करना है, तो सबसे पहले नीचे जो जूम इन करने का है तो थोड़ा छोटा कर लेंगे। अब यहाँ से फॉर्मेट में जाएंगे, फॉर्मेट में जाने के बाद क्रॉप करेंगे, ठीक है, ऐसा इस प्रकार से आप जो है ऐसा करेंगे, इस प्रकार से ये क्रॉप हो गया, ठीक है। अब जो है क्रॉप कर दीजिए, यहाँ फिर से प्रेस कर दीजिए, थोड़ा सा बड़ा कर दीजिए, यहाँ से जूम कर दीजिए। अब इसको क्या करना है, आपको राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद save up, save as picture, इसको क्लिक करना है, ठीक है। आप देखेंगे ये किस नाम से सेव किया जा रहा है, ये आता है विंडो। देखिए ये विंडो ओपन हो गया। यहाँ से जो है आप इस फोल्डर में हम सेव कर रहे हैं पिक्चर वन नाम से, ठीक है। ये देखिए अब देखते हैं कितने kb का बना ये। देखिए वह जो पिक्चर वन नाम से यहाँ पर सेव हो गया, इसका जो साइज आप देख सकते हैं सोलह दशमलव सात kb, मात्र सोलह kb का बना है। अर्थात आप कम से कम kb में बनाना चाहते हैं तो पावर पॉइंट का यूज कीजिएगा। इसमें पाँच kb, छः kb का भी बनता है, ठीक है। आप इसको बड़ा kb में बनाना चाहते हैं, थोड़ा बड़ा साइज में, तो आप क्या करेंगे, पावर पॉइंट में जाके इसको थोड़ा सा बड़ा कर देंगे। अर्थात कम से कम साइज बनाने के लिए आप पावर पॉइंट का यूज़ कर सकते हैं। जैसे देखिए आप पिक्चर टू नाम से सेव करते हैं, ये देखिए ओपन करते हैं, कितना साइज बनेगा ये, ये देखिए इसका जो साइज है आप देख सकते हैं forty one point three K B, एक चालीस दशमलव तीन kb का बना है। इस प्रकार से जो दोनों पिक्चर है आप देख सकते हैं, ये सोलह के बी का है, ये इकचालीस के बी का है। ये दूसरा तरीका था, पहला तरीका photoshop से, दूसरा जो तरीका है पावर पॉइंट से। अब तीसरा तरीका होगा ऑनलाइन करना है। तो ऑनलाइन करने के लिए आपको कंप्यूटर की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, आप अपने मोबाइल पर कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले गूगल पर जाएंगे और वहाँ पर टाइप करेंगे photo resizer, photo resizer in K B, ये टाइप करेंगे, सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद आप देखिए सबसे ऊपर में आ रहा है reduce image size in K B, इसको आप क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद इसका ऑनलाइन वेबसाइट ओपन हो जाएगा। यहाँ से आपको इमेज को अपलोड करना है, जिसको आपको क्रॉप करना है, जिसको आपको छोटा करना है। आपने जो पेज में फ़ोटो चिपकाया था उसी को सिलेक्ट कर दीजिए यहाँ से, ठीक है। आपके मोबाइल का जो गैलरी है उसमें से ओपन कर देंगे। ये जो इसे प्रोसेस पे थोड़ा सा टाइम लगेगा, ठीक है, वेट करेंगे। ये ऑटोमेटिक प्रोसेस होता है, यहाँ पे हमको कुछ नहीं करना है। अपलोड करने के बाद आपके मोबाइल के नेटवर्क के आधार पर रहेगा। अब यहाँ पर देखिए वो जो फोटो था यहाँ पर आ गया। इसको क्या करना पड़ेगा, हमको ये पूरा पेज है तो पूरा पेज तो अपलोड नहीं करना है, केवल इतने साइज को करना है। तो यहाँ से आपको क्रॉप करना पड़ेगा। तो क्रॉप के लिए यहाँ पर ऑप्शन है, क्रॉप करेंगे। उसके बाद यहाँ पर मार्किंग आ जाएगा, देखिएगा आ गया। अब इसको क्या करेंगे, यहाँ से पकड़िए और धीरे से इस प्रकार से जहाँ तक आपको ज़रूरत है वहाँ तक आप क्रॉप, क्रॉप कर दीजिए, ठीक है। ये हमने क्रॉप कर दिया। अब यहाँ पर ये क्रॉप अभी हुआ नहीं है, केवल सिलेक्ट हुआ है। यहाँ से आपको क्रॉप को दबाना पड़ेगा। क्रॉप को जैसे ही दबाते हैं ये क्रॉप हो गया, अर्थात जितनी ज़रूरत उतना फोटो बन गया। अब इसको जो है अपने ज़रूरत के अनुसार से साइज में बनाना है तो कंप्रेस में जाएंगे और कंप्रेस में देखिए यहाँ पर जो साइज़ लिखा है, पहले तो नहीं लिखा रहेगा क्योंकि पहले भी मैं काम कर चुका हूँ इसलिए इसमें दिखा रहा है। जितना साइज आपको चाहिए आप उतना कंप्रेस कर दीजिए। जैसे जो हमें चाहिए मान लो छियालीस के बी का, तो हम छियालीस कर दिए। उसके बाद यहाँ पर कंप्रेस करेंगे। कंप्रेस करने के बाद देखिए ये कंप्रेस हो गया, ठीक है। कितना हो गया, तिरालीस के बी का बना है, देख सकते हैं दो सौ सात दशमलव छः सात के बी का जो था वो तिरालीस दशमलव छः चार के बी बना है। अब नीचे जाएंगे, इसका डाउनलोड का ऑप्शन आता है, go to download. Go to download को पहले क्लिक करेंगे, एक बार और रिफ्रेश होगा। उसके बाद फिर नीचे जाएंगे, वहाँ पर जो है डाउनलोड इमेज का ऑप्शन आ रहा है, इसको जो है आप डाउनलोड कर देंगे, ठीक है। डाउनलोड होने के बाद डाउनलोड सेक्शन पर ये पहुँच जाएगा। यहाँ पर डाउनलोड हुआ है, इसको हम ओपन करते हैं। देखिए यहाँ पर ओपन है। अब इसका साइज देख सकते हैं कितना बना है, तिरालीस के बी। अब इसको हम जो है ओपन करके देखते हैं किस प्रकार से बना है। आपका फोटो ऊपर आ जाएगा, उसके नीचे साइन, नाम और अंगूठे का निशान। तो इस प्रकार से आप बड़ी आसानी के साथ आप जो है फोटो को रिसाइज कर सकते हैं। हमने आपके बीच तीन तरीका रखा, जो तरीका आपको पसंद आया उसका यूज़ कीजिएगा और निश्चित तौर पे आप भी ऐसा फोटो बनाना सीख जाएंगे। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके अवश्य बताइएगा, आपकी कमेंट का हमें इंतजार रहेगा। नमस्कार।